नमस्कार, मैं Dr Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से निकली हुई भर्ती के ऊपर कि इस भर्ती में कौन-कौन फॉर्म को Aply कर सकता है, कब से फॉर्म भरा जा रहा है, इन तमाम चीज़ों पर बातचीत करेंगे। क्राइटेरिया क्या है भरने की, पेपर किस तरीके का होगा, ठीक है, तो तमाम बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। क्योंकि हमने हिंदी सिलेबस पर बातचीत की थी तो आप सभी के कई कमेंट्स आए कि कौन-कौन इस फॉर्म को भर सकता है। सबसे बड़ी बात यह है। तो चलते हैं विज्ञापन पर मेन मेन बिंदुओं पर बात करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा समूह ग सीधी भर्ती के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तराखंड में गढ़वाल मंडल एवं कुमाऊं मंडल के अंतर्गत सहायक अध्यापक एलटी के रिक्त पदों पर चयन हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। तो यहाँ पर दो मंडलों की चर्चा की जा रही है, एक है गढ़वाल मंडल और दूसरा है कुमाऊं मंडल। दोनों मंडलों में हर विषय में अलग-अलग सीट्स निर्धारित हैं। विज्ञापन आया हुआ था 14 मार्च 2024 को, ऑनलाइन 22 मार्च 2024 से भरा जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 12 अप्रैल 2024 है। संशोधन करने का भी मौका मिलेगा 16 अप्रैल से 18 अप्रैल के बीच में। परीक्षा कब हो सकती है इसका अनुमान लगाया गया है, यानी अनुमानित तिथि है जुलाई 2024 में। तो फॉर्म आप सभी Aply कीजिए, खासतौर से जो भी उत्तराखंड के विद्यार्थी हैं वो तो निश्चित तौर पर इस फॉर्म को Aply करें। दूसरे राज्यों के विद्यार्थी क्या करें, आगे हम उस पर इसी वीडियो में बातचीत करेंगे, ठीक है। तो विज्ञापन कब का प्रकाशित हुआ है, कब से फॉर्म भरा जा रहा है, आखिरी डेट क्या है, संशोधन कब किया जाएगा, ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए। परीक्षा संभावित है जुलाई 2024 में, यानी कि लोकसभा चुनाव 2024 के बाद न सिर्फ उत्तराखंड में बल्कि अलग-अलग राज्यों में भी जितनी भी वैकेंसीज हैं, खासतौर से टीचिंग क्षेत्र में, उनकी परीक्षाएँ निश्चित तौर पर होने की उम्मीद है। तो जुलाई में उत्तराखंड एग्जाम ले सकता है। अब यहाँ पर बताया गया कि दो मंडलों में पद निकले हुए हैं, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल, ठीक है। तो कुल 1544 रिक्त पदों पर ऑनलाइन फॉर्म आमंत्रित किए जाते हैं। 12 अप्रैल तक इसको जमा करना है, यानी कि फॉर्म को भर देना है। अभ्यर्थियों के, के चयन का जो भी पैटर्न होगा, वस्तुनिष्ठ प्रकार की बहुविकल्पी ऑफलाइन एग्जाम के माध्यम से इसको कंप्लीट किया जाएगा, यानी कि ऑफलाइन एग्जाम OMR पैटर्न पर या फिर ओएमआर सीट पर आधारित आपका एग्जाम होगा, यानी कि आपको बुकलेट मिलेगी, उसके हिसाब से आपको वहाँ पर प्रश्नों के उत्तर को देना है। तो ये कुछ मुख्य बातें हैं। आगे हम बात करते हैं कि अलग-अलग जो मंडल हैं, खासतौर से गढ़वाल मंडल में आप देख रहे हैं कि सबसे पहले हिंदी का ही दिया गया है और इसमें कैटेगरी वाइज सीटें दी गई हैं। ठीक है, एससी में 18 सीट, एसटी में 3 सीट, ओबीसी में 13 सीट, ईडब्ल्यूएस में 9 सीट और सामान्य अनारक्षित वर्ग में 50 सीट है। यानी गढ़वाल मंडल में मैं देख रहा था पूरा विज्ञापन, तो सबसे ज़्यादा सीटें इसी में आई हुई हैं और लगभग दोनों मंडलों का मैं करूं तो 100 से ज़्यादा सीटें यहाँ पर हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देख रहे हैं आपकी जो भी बच्चे सामान्य यानी अनारक्षित में है, 50 सीट उनके लिए है और बाकी सीटें आरक्षित में है। तो अलग-अलग विषयों का दिया हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं, इसमें आगे दिया हुआ है कि गढ़वाल मंडल के अंतर्गत यहाँ पर देखिए 60% सीधी भर्ती महिला शाखा के लिए है, 40% महिला और पुरुष दोनों के लिए। ये भी चीज़ें ध्यान में रखना है और आगे पता चलेगा कि किसमें आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो ऊपर हमने बात किया 60% सीधी भर्ती सामान्य शाखा के लिए। आइए विज्ञापन भी दो तरीके का निकला हुआ है, एक सामान्य शाखा है और दूसरा महिला शाखा के तौर पर है। सामान्य शाखा में महिला और पुरुष दोनों फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन जो महिला शाखा है उसमें केवल महिलाएं ही फॉर्म भर सकती हैं। आगे एक पॉइंट दिया गया है, आप उसको देख सकते हैं। ठीक है, जो गढ़वाल मंडल के अंतर्गत 60% सीधी भर्ती महिला शाखा के अंतर्गत है, उसमें हिंदी में कुल आप देख रहे हैं कि 9 सीट है, बहुत ज़्यादा सीटें नहीं है। एससी में 2 हैं, एसटी में कोई सीट नहीं है, ओबीसी में 1 है, ईडब्ल्यूएस में 1 है और अनरिजर्व कैटेगरी में 5 सीटें हैं। तो महिलाओं में ज़्यादा सीटें नहीं आई हुई हैं, सामान्य शाखा में ही ज़्यादा सीटें हैं। आगे और देख लेते हैं जो भी कुमाऊं मंडल है उसके अंतर्गत क्या स्थिति है। अच्छा देखिए, यहाँ पर 10% सीधी भर्ती भी दिया गया है सामान्य शाखा के अंतर्गत गढ़वाल मंडल में। तो हिंदी में 3 सीटें एससी के लिए हैं, 1 सीट एसटी, 2 सीट ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 सीट और सामान्य जनरल के लिए 7 सीट है, यानी 15 सीट है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ प्रतिशत निर्धारित किए गए हैं मंडलों के अंतर्गत कि किसमें 10% है, किसमें 60% है, सामान्य शाखा, महिला शाखा। फॉर्म भरते समय इनको आपको सावधानी से भरना है ताकि आगे चलकर दिक्कत न हो। ठीक है, तो देख रहे हैं कि लंबा चौड़ा 128 पेज का पूरा ये विज्ञापन है।
यहाँ पर देखिए गढ़वाल मंडल के अंतर्गत 10 प्रतिशत सीधी भर्ती महिला शाखा के अंतर्गत केवल एक सीट आई हुई है, वो भी अनारक्षित में है। तो देख लीजिए किसमें आपको भरना है, क्योंकि फॉर्म भरते समय आपको ये चुनना पड़ सकता है कि किसमें भरना है, महिला शाखा के अंतर्गत भरना है या फिर सामान्य शाखा के अंतर्गत भरना है, क्योंकि भरते समय थोड़ा दिमाग तो लगाना पड़ेगा। अब है कुमाऊं मंडल के अंतर्गत ठीक वैसे ही साठ प्रतिशत सीधी भर्ती सामान्य शाखा के अंतर्गत है और इसमें आप देख रहे हैं कि सत्तर सीट है, ठीक है, सत्तर सीट है और इसमें तेरह सीट एससी के लिए, दो सीट एसटी, ओबीसी के लिए दस सीट, ईडब्ल्यूएस के लिए सात सीट और जनरल के लिए कुल अड़तीस सीट है। तो सामान्य शाखा के अंतर्गत सभी लोग भर सकते हैं, महिला पुरुष कोई भी भर सकता है। अब देखते हैं कि महिला शाखा के अंतर्गत कुमाऊं मंडल में कितनी सीटें हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि महिला शाखा के अंतर्गत कुल 11 सीटें हिंदी में दिखाई पड़ रही हैं, आज इसमें से कि छः सीट जनरल में है, एक ईडब्ल्यूएस में है, दो ओबीसी में है, एसटी में कोई सीट नहीं है, एससी में दो सीट है। इसके बाद हम देखते हैं कि 10 प्रतिशत में कितना कितना सीट है अलग अलग, क्योंकि विज्ञापन बड़ा ही अलग ढंग से यहाँ पर निकला हुआ है। 10 प्रतिशत में आप देख रहे हैं कि जनरल में सात सीट है, ईडब्ल्यूएस में एक है, ओबीसी में एक, एसटी में एक और एससी में दो सीट है। कुल मिलाकर 12 सीटें दस प्रतिशत सीधी भर्ती में सामान्य शाखा के अंतर्गत निर्धारित की गई हैं, आई हुई हैं। अलग अलग विषयों में है इसी तरीके से, तो आप अपने हिंदी के अनुसार यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरीके से 10 प्रतिशत में महिला शाखा के अंतर्गत मात्र दो सीटें आई हुई हैं, जो कि जनरल कैटेगरी में ही दोनों सीटें हैं, ठीक है। तो अपना मंडल के अनुसार आप फॉर्म भरते समय सावधानी से उसको भरिए ताकि आगे चलकर दिक्कत ना हो। यहाँ पर नोट दिया गया है जिसकी मैं चर्चा कर रहा था कि महिला शाखा के अंतर्गत सहायक अध्यापक के पद महिला अभ्यर्थियों से भरे जाएंगे। जो महिला शाखा सात प्रतिशत और दस प्रतिशत ऊपर में बताया गया उसमें केवल महिला अभ्यर्थी ही फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि पहले से ही इसमें जो मेल है यानी पुरुष हैं वो सब बाहर हैं। सामान्य शाखा के पद महिला और पुरुष दोनों अभ्यर्थियों द्वारा भरे जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर चीजें हैं, महिलाएं चाहें तो सामान्य शाखा के अंतर्गत भी भर सकती हैं, लेकिन जो महिला शाखा है उसमें पुरुष नहीं भर सकते हैं। इस चीज को आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। आवेदन आवेदन पत्र में अभ्यर्थियों को 60 प्रतिशत सामान्य शाखा, 60 प्रतिशत महिला शाखा, 10 प्रतिशत सामान्य शाखा, 10 प्रतिशत महिला शाखा का अवसर ही चयन के लिए उपलब्ध होगा। कुमाऊं मंडल, गढ़वाल मंडल के चयन का विकल्प तथा सामान्य शाखा व महिला शाखा चयन का विकल्प अभिलेख सत्यापन के समय मेरिट के आधार पर दिया जाएगा। यानी कि जो भी आप फॉर्म भर रहे हैं बहुत ही सावधानी से फॉर्म भरना है, नहीं तो दिक्कत आएगी सामने। सीधी भर्ती साठ प्रतिशत, विभागीय भर्ती दस प्रतिशत, परीक्षा दोनों मंडलों हेतु एक ही तिथि एवं समय पर आयोजित की जाएगी। यानी कि परीक्षाएँ अलग-अलग दोनों मंडलों के लिए नहीं होंगी, बल्कि एक ही दिन होगी, जो भी जुलाई में होगी। प्रशिक्षण कार्यक्रम समय-समय पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित मानदंड और मानकों के अनुसार मान्य हो। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीजें थी जो कि नोट में विज्ञापन में दिया गया है। वेतनमान क्या हो सकता है इसका? चौवालीस हजार नौ सौ रुपये से एक लाख बयालीस हजार चार सौ ले लेवल इसका सात है, ठीक है, लेवल सात है, जबकि असिस्टेंट प्रोफेसर का आप देखेंगे तो लेवल टेन से इसकी शुरुआत होती है, बाद में ये लेवल आगे बढ़ता रहता है। पद का स्वरूप क्या है? और राजपत्रित तौर पर रहेगा, यानी गजेटेड ऑफिसर के रूप में नहीं रहेंगे, स्थायी रहेगा, अंशदायी पेंशन युक्त इसमें रहेगा। शैक्षिक अर्हता क्या है? सेवा में विभिन्न पदों पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी के पास जो जो अर्हताएं होनी चाहिए नीचे इसमें दिया गया है, ठीक है। तो सहायक अध्यापक, सहायक अध्यापिका सामान्य के लिए है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से भूगोल, अर्थशास्त्र सामान्य यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसको आप एस एस टी यानी सोशल साइंस के रूप में देख सकते हैं, ठीक है। तो भूगोल हो गया, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र और इतिहास विषयों में किन्हीं दो विषयों के साथ स्नातक उपाधि, परंतु दो विषयों में से किसी एक विषय तृतीय वर्ष तक तथा शेष एक विषय द्वितीय वर्ष तक अनिवार्य रहा हो। अक्सर जब हम ग्रेजुएशन करते हैं तो तीन विषयों को पढ़ते हैं, तो इसमें शुरू के दो वर्ष तक दो विषय रहते हैं, अंत में एक विषय से हम ऑनर्स करते हैं। कई जगहों पे आ, दो, दो आखिरी वर्ष में भी दो विषय रहते हैं। तो आप देख लीजिए कि आप जब बीए कर रहे थे तो आ, कितने वर्षों तक कौन-कौन विषय पढ़े हैं। लेकिन यहाँ पर बताया गया कि तृतीय वर्ष एक विषय से कंप्लीट एकदम होना चाहिए और शेष दो जो विषय हैं वो दूसरे वर्ष तक वहाँ पर जरूर रहें। ये नहीं कि हर विषय एक एक साल पढ़कर छोड़ दिया गया, इस तरीके से नहीं है, ठीक है। तो आप देखते हैं कि ग्रेजुएशन में ऑनर्स होता है, प्रोग्राम कोर्स होता है, इसके बाद पास कोर्स होता है। तो ऑनर्स कोर्स में हम ऑनर्स विषय पर ही ज़्यादा ध्यान देते हैं, बाकी दो साल तो पढ़ते हैं, लेकिन हमारा जो फाइनल मार्क्स आता है वो केवल ऑनर्स का आता है। लेकिन बीए प्रोग्राम या फिर पास कोर्स पढ़ते हैं तो तीनों विषयों को इसमें जोड़ा जाता है और आखिर में उसका परसेंटेज बनता है। तो आप देख लीजिए कि आपका जो भी सर्टिफिकेट है वो किस तरीके का है। आगे हम और बात करते हैं, इसमें ये भी है कि बीएड इत्यादि होना चाहिए, एनसीईआरटी चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स से के साथ बीएड, या फिर अगर तीन साल का एक ही है इसके बाद आपका बीएड होना चाहिए, ठीक है।
आगे हिंदी पर हम बात करते हैं, अलग-अलग विषयों का दिया हुआ है, हिंदी पर, हिंदी में देख लेते हैं कि कैसे होगा। कुछ कुछ उत्तर प्रदेश की यहाँ पर नकल की गई है, यानी कि उसका अनुसरण भी किया गया है। हिंदी भाषा से अगर आप अध्यापक बनना चाहते हैं, सहायक अध्यापक, तो भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य जो अंतिम वर्ष तक अनिवार्यता रहा हो, साथ में रहा हो के साथ स्नातक की उपाधि और उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश अथवा समकक्ष शिक्षा परिषद से इंटरमीडिएट परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा संस्कृत विषय के साथ उत्तीर्ण की हो। यदि किसी अभ्यर्थी के पास इंटर स्तर पर संस्कृत विषय न रहा हो तो स्नातक स्तर पर संस्कृत एक विषय के रूप में अवश्य हो। यहाँ पर पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि पहली बात है कि आप हिंदी साहित्य बीए में अगर लिए हैं तो आखिरी वर्ष तक आपका हिंदी साहित्य रहा हो, यानी कि तीनों साल आप हिंदी पढ़े हो। साथ में कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि अगर आप इंटर में हिंदी के साथ संस्कृत नहीं पढ़े हो तो कम से कम बीए में आपका एक विषय संस्कृत के तौर पर होना चाहिए। यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक तो इंटर में आप अगर हिंदी पढ़े हैं तो उसके साथ संस्कृत होना चाहिए था। अगर मान लीजिए बाई चांस आपका संस्कृत नहीं है तो बीए में कम से कम हिंदी के साथ आपका जो कॉम्बिनेशन होगा वो संस्कृत के साथ होना चाहिए। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके कॉम्बिनेशन हो सकता है कि ना हो, क्योंकि अक्सर लोग संस्कृत को इग्नोर कर देते हैं, नहीं साथ में लेते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड ऐसे दो स्टेट हैं जहाँ पर हिंदी के साथ संस्कृत का बहुत बड़ा रोल है। और यहाँ पर देखिए पहले पॉइंट में इस चीज़ को दिया गया है। अगला दूसरा पॉइंट है, किसी राज्य की या सरकार से मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान या महाविद्यालय से एलटी डिप्लोमा या विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से बीएड की उपाधि आपके पास होनी चाहिए। यानी कि बीए, इसके बाद बीएड। बीए में भी हिंदी साहित्य अंतिम वर्ष तक आप पढ़े हो, तीनों साल पढ़े हो और साथ में संस्कृत भी आपका रहा हो। अगर मान लीजिए ग्रेजुएशन में संस्कृत नहीं है तो इंटर में जरूर आपका संस्कृत होना चाहिए, किसी न किसी में एक में आपका संस्कृत रहना चाहिए तभी होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना कॉम्बिनेशन देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे फ़ोन करते हैं या फिर मैसेज करते हैं कि उनके कॉम्बिनेशन में प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम क्यों आती है इस पर आगे मैं सोचा हूँ एक वीडियो जरूर लेकर आऊँगा, उस प्रॉब्लम से कैसे उबरें ये भी आपको मैं समाधान बताऊंगा। तो ये तो हो गया कॉम्बिनेशन को लेकर।
आगे हम और जल्दी जल्दी से बात करते हैं कि मेन मेन चीज़ों पर ही मैं फोकस करना चाह रहा हूँ। यहाँ पर न सिर्फ बी ए बी एड होना चाहिए बल्कि यूटेट आपको पास होना चाहिए, साथ में यूटेट में दूसरा पेपर और सी टेट में भी दूसरा पेपर परीक्षा अनिवार्य रूप से आपको पास होना है। और उसका मानदंड यहाँ पर निर्धारित किया गया कि कितने कितने नंबर होने चाहिए। एससी में महिला के लिए साठ, ठीक है, और एसटी में भी साठ, ओबीसी में पचहत्तर, ई डब्ल्यू एस में नब्बे और जनरल में नब्बे नंबर होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी जितने भी दिए गए हैं उसमें सब में कुछ न कुछ छूट दी गई है, जैसे कि आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो आपको पचहत्तर नंबर लाना है, दिव्यांग है तो पचहत्तर है, अनाथ है तो साठ है, यानी कि जो रेंज है आप देख रहे हैं कि साठ से लेकर नब्बे के बीच में है। लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं, ई डब्ल्यू एस में हैं, तो आपको नब्बे हर हालत में लाना है। ओबीसी में है तो पचहत्तर लाना है, एसटी में है तो साठ, एससी में है तो साठ लाना है। तो इस तरीके से होगा। और यहाँ पर जो परीक्षा का पैटर्न है, लिखित परीक्षा होगी और सौ अंकों की परीक्षा होगी, वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी, ठीक है, बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, दो घंटे का समय दिया जाएगा। और इसमें जो भी परीक्षा पेपर होगा यानी कि दो खंडों में होगा, भाग एक भाग दो। भाग एक में शैक्षिक अभिवृत्ति यानी टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड, तर्क शक्ति परीक्षण, रीजनिंग और सामान्य ज्ञान के 50 प्रश्न रहेंगे, 50 अंक के रहेंगे। और भाग दो में जिस विषय से आप सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हिंदी से बनना चाहते हैं तो हिंदी विषय के 50 क्वेश्चन रहेंगे। इस तरीके से टोटल आप देख रहे हैं कि 100 अंकों का ये पूरा एग्जाम है। यहाँ पर आपके मन में आना शुरू कर दिया और क्या इसके लिए कोई इंटरव्यू इत्यादि है, आगे हम देखते हैं। इसमें बताया भी गया कि आप अगर एग्जाम में बैठते हैं 100 नंबर का है तो आपके लिए क्राइटेरिया भी है कि ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और सामान्य के लिए कम से कम 45% अंक आपको लाना है एग्जाम में, यानी कि 100 में 45 नंबर लाना है तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। वहीं एससी एसटी के लिए 35% अंक लाना है तभी लिखित परीक्षा में आप क्वालिफाई माने जाएंगे, नहीं तो फिर परीक्षा में क्वालिफाई नहीं माने जाएंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि ऑफलाइन एग्जाम होगा, आप बुकलेट मिलेगा आपको, परीक्षा के पास ले जाने की अनुमति होगी, यानी कि क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। ऑफलाइन है। इस तरीके से आप देख रहे हैं कि प्रत्येक प्रश्न में कुल चार विकल्प दिए जाएंगे, चारों विकल्प में से किसी एक प्रश्न का है। और यहाँ पर देखिए Negative marking भी है। जो बच्चे हो सकता है कि स्किप करके इस वीडियो को आगे बढ़ गए होंगे कि क्या फालतू बातें हो रही हैं, लेकिन देखिए मेन चीज़ यहाँ पर है कि एक बटा चार नंबर आपका निगेटिव भी है। अब आपको मतलब मन में कंफ्यूजन नहीं लाना है कि क्या नकारात्मक मार्किंग है कि नहीं है। एक बटा चार नंबर यहाँ पर कट जाएगा आपका अगर प्रश्न गलत होगा तो। तो इस तरीके से है। आगे और चीज़ों पर हम बात करते हैं जो मेन मेन चीज़ें हैं, ठीक है।
यहाँ पर है कि अगर आप इसको, इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो आप न्यूनतम उम्र जो है 21 वर्ष निर्धारित की गई है और अधिकतम 42 वर्ष निर्धारित की गई है, यानी कि 21 से 42 के बीच में इस फॉर्म को आप Aply कर सकते हैं। और अलग-अलग कुछ यहाँ पर छूट भी दी गई है, पाँच वर्ष से ज़्यादा छूट नहीं होगी अगर यहाँ पर जो भी डिप्लोमा धारी हैं और क्या है, ठीक है ना। तो मेन आपको ध्यान में रखना है कि 21 से 42 के बीच में फॉर्म को भर सकते हैं और कुछ नियम कानून है जिसमें कि कुछ कुछ छूटें भी हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि इतना अभी आप बचे होंगे, ठीक है। अगर दो चार लोग ही होंगे जो कि उन छूटों को के इंतजार में होंगे। आवेदन कौन भर सकता है, ये बहुत बड़ा प्रश्न यहाँ पर है कि आवेदन कौन कर सकता है। तो यहाँ पर बताया गया कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु निम्नलिखित अनिवार्य अर्हताओं में से एक होनी आवश्यक है। तो एक होनी आवश्यक है। अब देखते हैं कि कौन चीजें आपके पास हैं। अभ्यर्थी का उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक पंजीकरण हुआ। तो अभ्यर्थी जो भी Aply करना चाहता है उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक कोई रजिस्ट्रेशन कराना है, वो आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अगर आप उत्तराखंड में फॉर्म भरना चाहते हैं तो सेवायोजन कार्यालय में एक आपके, आपका पंजीकरण होना चाहिए लास्ट डेट तक, ठीक है। तो ये देखिए जो बच्चे कमेंट्स करते हैं कि हम बाहरी हैं, भर सकते हैं कि नहीं फॉर्म, तो देखिए क्राइटेरिया यहाँ पर दी गई है कि एक कोई ना कोई होना चाहिए। तो कह दिया गया है कि उत्तराखंड में राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक पंजीकरण हुआ। दूसरा दिया गया कि अभ्यर्थी उत्तराखंड राज्य का मूल निवासी, स्थायी निवास प्रमाण पत्र धारक। ये तो उन उत्तराखंड के विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छी बात है कि उनके पास मूल निवास प्रमाण पत्र होगा ही होगा। तो ये देखिए एक है। इसके बाद दिया गया कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने अपनी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट या इसके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों में उत्तीर्ण की हो। एक यहाँ पर है कि अगर आप उत्तराखंड से दसवीं की परीक्षा पास किए हों या फिर बारहवीं की परीक्षा पास किए हों तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आप निर्धारित कर लीजिए कि इन तीनों में से आपके पास कौन सी योग्यता है। आप यहाँ के मूल निवासी हैं या फिर यहाँ से दसवीं बारहवीं किए हैं, ठीक है, या फिर सेवायोजन कार्यालय में आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है। तो आप देख लीजिए, अगर इन तीनों में से कोई नहीं है तो एक तो करने का प्रयास कीजिए। क वाला ज़्यादा आपको इजी हो सकता है, बाकी ख और ग तो अब आपके पास मौका नहीं है अगर आप दसवीं बारहवीं नहीं किए हैं तो, ठीक है। तो इन तीनों में से एक करना है। और कुछ छूट दी गई है यहाँ पर कि जैसे कोई से, सेना में है और सैनिक बल में कार्यरत है, ठीक है, तो इसमें कुछ छूटें दी गई हैं कि अगर उनका बाहर स्थानांतरित नहीं हो पा रहा है तो आ, उनके जो पुत्र पुत्री हैं वो यहाँ के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो कुछ छूट दी गई है। तो ऐसे विद्यार्थी जिनके घर के लोग उत्तराखंड में अगर सेवारत हों और उनका ट्रांसफ़र नहीं इधर उधर हो सकता तो वो भी फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। उम्मीद है कि मेन मेन चीज़ों पर मैंने चर्चा कर ली है कि कौन फॉर्म भर सकता है और उसके पास क्या-क्या होना चाहिए, उन, उन तीन चीज़ों में क्या नहीं है उनके पास या फिर है, और उसके आधार पर फॉर्म को भर सकते हैं। परीक्षा का पैटर्न किस तरीके से होगा, माइनस मार्किंग है कि नहीं है, कितने प्रश्न आएंगे, उनके बारे में हमने चर्चा कर ली है, ठीक है। अगर टेट एग्जाम है तो किसको कितना नंबर लाना है, इस कैटेगरी को लेकर भी हमने बात कर लिया है। इसके बाद इस परीक्षा के लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन किस तरीके का होना चाहिए उसको लेकर भी हमने समझा दिया है, ठीक है। इसके बाद हमने जो बताया कि कितनी कितनी सीटें हैं मंडल के अंतर्गत, सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। इसका पीडीएफ भी आप लोगों के पास होगा भी, नहीं होगा तो टेलीग्राम चैनल में हम डाल भी देंगे। और हमारे कई उत्तराखंड के विद्यार्थी सतर्क जागरूक हैं जो कि ऑलरेडी इसको डाल चुके हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको आप सभी को हमारा बताना कर्तव्य माना जा सकता है, तो हमने उसी चीज़ को किया हुआ है। आप सभी के कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।